हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके Redmi A1 phone में slow charging problem देखने को मिल रहा है तो उस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A1 phone है और उसमें जो है चार्ज बहुत धीरे धीरे हो रहा है तो उस प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है मैं आज आप लोगों को बताऊंगा गाइस। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो slow charging problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करना है गाइस, आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर से आप लोगों को बैकग्राउंड में से एप्लीकेशन अगर चल रहा है आपके फ़ोन में तो उन सबको जो है आप लोगों को क्लियर कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड में कुछ एप्लीकेशन चला के दिखाया है आप लोगों को। तो देख सकते हैं यहाँ पर पांच एप्लीकेशन मेरे बैकग्राउंड में चल रहे हैं, ठीक है गाइस। और अगर आपके फ़ोन में बहुत सारे यहाँ पर गेम्स या वीडियोस, म्यूजिक वगैरह यहाँ पर बैकग्राउंड में चल रहे हैं तो उन सबको जो है आप लोगों को क्लियर कर देना है। ये सब बैकग्राउंड में चलने से भी जो है गाइस आप लोगों को slow charging problem देखने को मिलेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक क्रॉस का बटन है, इस क्रॉस के बटन पे क्लिक कर दीजिए, आपका सब यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जो है आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर से ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करने में जो ये बाहर आ जाता है ना, ये डाटा ऑन करने का वाईफाई, तो इसको ऑन कर लेना है। इसको लाना है गाइस। लाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल डाटा है, वाईफाई है, ब्लूटूथ है, इस तरफ हॉटस्पॉट है और नियर बाय शेयर है और लोकेशन का ऑप्शन है, ठीक है गाइस। अगर आपके फ़ोन में जो है ये सब ऑप्शन ऑन है तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, ये सब ऑप्शन को ऑफ कर देना है अगर आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो तो, ठीक है गाइस। तो इन सब ऑप्शन को ऑफ कर दीजिए और आपका जो slow charging problem है वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को जो है सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर गाइस एक ऐप्स का ऑप्शन होगा, आप लोग देख सकते हैं ये ऐप्स का ऑप्शन। तो यहाँ पर इस ऐप्स के ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर जितने भी आप लोगों के एप्लीकेशन हो गए फ़ोन में सब यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर गाइस अगर आपका कोई भी एप्लीकेशन ऐसा है कि वो बैकग्राउंड में आप लोग क्लियर कर रहे हो लेकिन वो जो है बैकग्राउंड में चल ही रहा है, तो उसको स्टॉप करना है। उसको स्टॉप कैसे करेंगे गाइस, तो मान लीजिए यहाँ पर मेरा जो गूगल प्ले का एप्लीकेशन है वो यहाँ पर बैकग्राउंड में मैं जब क्लियर कर दे रहा हूँ तब भी चल रहा है, तो उसको स्टॉप करने के लिए उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा गाइस, और यहाँ पर देख सकते हैं फोर स्टॉप का ऑप्शन है, इस फोर स्टॉप पे क्लिक करना है और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है वो बैकग्राउंड में चलना बंद हो जाएगा और आपका slow charging problem जो है वो सॉल्व हो जाएगा।
तो ऐसे करके अगर आप लोगों के फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन हो रहे हैं तो उसको जो है आप लोगों को वहाँ पर से जाके स्टॉप कर सकते हैं। तो ये करने से भी आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा गाइस। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, उसके बाद आप लोगों को जो है एक बार अपने एडाप्टर को चेक कर लेना है। एडाप्टर ही मेन रोल निभाता है गाइस चार्ज के लिए, तो एडाप्टर भी जो है एक कारण हो सकता है आपका slow charging problem के लिए। तो अगर आप लोगों के फ़ोन का जो एडाप्टर है, चार्जर बोलते हैं उसको, तो एडाप्टर अगर ख़राब होगा गाइस तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, अगर आपके घर में दूसरा कोई एडाप्टर है उसको आप लोग लगा के चेक कर सकते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करके। अगर दूसरे चार्जर से जो है आपका फ़ोन चार्ज हो रहा है तो आप लोग मान लीजिए आप लोगों का जो एडाप्टर है वो ख़राब है, ठीक है। तो एडाप्टर को आप लोग चेंज कर लीजिए, नया एडाप्टर आप लोग ख़रीद लीजिए। उसके बाद भी जो है आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद आप लोगों को डाटा केबल को चेक कर लेना है। अगर आपका जो डाटा केबल है वो ख़राब होगा तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो डाटा केबल को आप कैसे चेक करेंगे गाइस, डाटा केबल को चेक करने के लिए अगर आपके घर में दूसरा डाटा केबल है किसी का तो उसको चेक करना है गाइस अपने फ़ोन को चार्ज करके। दूसरा डाटा केबल से आप लोग फ़ोन को चार्ज करके देख लीजिए, अगर चार्ज हो रहा है तो इसका मतलब क्या है गाइस, आपका जो डाटा केबल है वो यहाँ पर ख़राब हो गया है। तो आप लोगों को जो है डाटा केबल को भी चेंज कर लेना है, उससे भी जो है आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो यहाँ पर मैं अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर प्ले स्टोर मेरा ओपन हो रहा है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर के साइड में देख सकते हैं एक प्रोफाइल है गाइस जीमेल का। तो इस जीमेल के प्रोफाइल में जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक सेटिंग्स का ऑप्शन है, इस सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक नेटवर्क प्रेफरेंस का एक ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं एक ऑटो अपडेट ऐप्स का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर देख सकते हैं गाइस मेरा जो ये ऑप्शन है ओवर वाईफाई ओनली पे सिलेक्ट है, मतलब जब फ़ोन जो है वाईफाई से कनेक्ट होगा तब जो है ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन जो है अपडेट लेते रहेंगे बैकग्राउंड में। तो जब ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में अपडेट लेते रहेंगे गाइस, अगर आप लोगों का डाटा या वाईफाई ऑन हुआ तो, तो क्या होगा गाइस, यहाँ पर आप लोगों का चार्ज भी लेगा वो डाउनलोड होने के लिए। और यहाँ पर से अगर आप लोग चार्ज में लगाओगे फ़ोन को तो जो है आप लोगों को यहाँ पर slow charging देखने को मिलेगा। तो इसको क्या करना है गाइस, इस don't auto update apps पे क्लिक करना है और यहाँ पर डन पे क्लिक कर देना है। उससे क्या होगा गाइस, आपका ऑटो अपडेट ऐप्स का ऑप्शन जो है वो बंद हो चुका है। अभी अभी जो है यहाँ पर बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होगा, तो आपका फ़ोन जो है वो slow charging problem जो था वो सॉल्व हो जाएगा इसको ऑफ करने से, ठीक है गाइस। तो उससे भी जो है आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके आप लोग Redmi A1 phone में slow charging problem को सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।